दोस्तों कौन कहता है कि हर्पीज का इलाज नहीं हो सकता है जिहां बिल्कुल हो सकता है एलोपैतिक साइंस तो यही कहता है कि हर्पीज का इलाज पॉसिबल नहीं है और मैं कहता हूँ इलाज पॉसिबल है आईरवेज में इसका पुरी तरह पॉसिबल है तो आज के वीडियो आप देख रहे हैं आपको आपना इट्यूब चैनल आपकींगम दोस्तों जो यह पेशेंट था ज़ो सब जानते हैं हर्पीज वाइरस होता है हर्फी सिंप्लेक्स वाइरस कहते हैं इसको और यह जिसको एचस्वी भी कहते हैं और यह इसका इलाज होना पॉसिबल नहीं है अ इसको खतम करना पॉसिबल नहीं है इसका इलाज है बहुत सी बिमारीयों का इलाज है पर जल्दी से कोई ध्यान देता है नहीं लोगों इसके बार में इतनी जादा जानकारी है पर हम बैठें किसलिए हैं घर गरन तक हमारा मोटो है तो हम बात करते हैं उस पेशेंट की तो इसने जांस करवाई थी और मैंसे ट्रीटमेंट लिया था ठीक है और वैसा कि आप सब जानकार भी इसने डिपोर्ट डाली है तो इसने मैंसे ट्रीटमेंट चालू किया और फिर दूसरी एक पहली रिपोर्ट के अंदर आप बकाई देखरो 1.88 इसकी जो इंडेक्स वेल्य है यानि इसको पॉजिटिव है हरपीज ठीक है अब वहीं दूसरी साइट देखो कि आप सेकेंड रिपोर्ट के अंदर इसने बगाई मैंने बाद ही वापस जांस करवाई है और जो कि बिल्कुल इसके अंदर आप देख सकते हो कि नेगेटिव है पूरी तर से ठीक हो चु अगर तियार होता है को इसे लिए चुपाना पड़ा है कि और बी मार्त है और इसके अंदर आपके जैनाटल ओर फोरगंज और आपके माउथ चीह तर से ठीक हो चुका है और प्रोग बॉनुरा तो जो लोग आयरवेद में वरोसा रखेंगे वह अपनी किसी भी बिमारी से पूर इतर से मुखत हो सकते हैं क्योंकि आयरवेद है तो सब कुछ पॉसिबल है जी हां दोस्तों आयरवेद में लगबग हर बिमारी का इलाज है बस आयरवेद की तरफ ध्यान कोई नहीं देता है क्योंकि लोगों को इसकी ज़्यादा नोलेज निया और ग्यान देना नहीं चाहती क्योंकि एलो पैसी इतना पैसा कोई उनको खिलाता नहीं है करवा है पर सबसे ठीक है तो आज के वीडियो में मेरा मक्सद यह इसा वीडियो बनाने का कि जो हर्पीज का जो ट्रीटमेंट है पॉसिबल है यह दिखाना बिल्कूल हो सकता है अगर आपको भी ट्रीटमेंट से लेटेड कोई जानकारी चीए तो नंबर आपको मेरा डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगा वीडियो में चल रहा है और सोचल मेडिया हैं और सोचल मेडिया हैं तो आज की वीडियो यहीं नमस्कार